दोस्तों, बरसात के कुछ स्पेशल फूल तो होते ही हैं, लेकिन कुछ ऐसी स्पेशल और भी चीज़ें होती हैं जो बरसात में उगती हैं और जिनको हमें यूज़ करना चाहिए अपने गार्डन में। आज ऐसी ही चीज़ मुझे मिली है, ये है मॉस। देखिए, ज़्यादा बारिश होने की वजह से ये बहुत सारी जगह जगह आजकल उग गई है। आप भी अपने आसपास की जगह पर देखिए, जहाँ पर ईंटें हों, ईंटों के बीच में थोड़ी बहुत मिट्टी होती है, वहाँ पर ये उग जाती है। तो बहुत ही अच्छी देखिए उग रही है। मैं घर पर आई थी तो वहाँ पर मुझे ये दिख गई, वहाँ पर मैं इस काम पर लग गई हूँ। देखिए इसको हटाने पे, इसको धीरे धीरे किसी भी चाकू की मदद से मैं इस तरह से निकाल लूँगी। मिट्टी के समेत ही हमें इसको निकालना है और एक प्लेट में मैं इसको रखती जाऊँगी। इसी तरह से मैं पूरी इसकी परत उतार उतार के रख लूँगी और इसको फिर हम अपने गार्डन में यूज़ करेंगे। ये बहुत ही सुंदर होती है, बिल्कुल इतनी ज़्यादा सॉफ्ट होती है, बिल्कुल वेलवेट की तरह, कालीन की तरह ये लगती है। ये नेचुरल कालीन है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर ये होती है। तो इसको मैं इस तरह से निकाल रही हूँ और हम इसको लेकर जाएंगे अपने साथ। तो जहाँ भी मैं जाती हूँ वहाँ देखती रहती हूँ कुछ मेरे मतलब की चीज़ मिले, तो ये मुझे आज मिल गई है। तो देखिए आसपास ये बहुत उग रही होगी क्योंकि आजकल हमारे यहाँ भी बहुत बारिश हो रही है, नहीं तो पहाड़ों पर ये ज़्यादा मिलती है। पहाड़ों पर जैसे ज़्यादा बारिश होती है बरसात में तो वहाँ पर ये आपको मॉस बहुत ज़्यादा मिलेगी। हमारे एरिए में कम रहती थी, लेकिन इस बार रेगुलर बारिश की वजह से काफ़ी जगह जगह उग रही है। तो देखिए कितनी सारी पूरी थाली भर गई है, मैंने इतनी सारी ये निकाल ली है। अभी मैं इसको ले जाऊंगी किसी भी चीज़ में रख के। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है और हम इसे किसी भी जगह पर लगाएं वो बहुत ज़्यादा सुंदर हो जाएगी वो जगह। तो इसको मैं देखिए इस तरह से एक डब्बे में रख के लेकर आ गई थी। आज एक दो दिन हो गए हैं, आज मैं इसको लगा रही हूँ। तो ये एक मेरा बोनसाई है एडेनियम का छोटा सा, तो इसमें मैं साइड में जो जगह है इसमें लगा दूँगी। तो कोई भी बोनसाई है उसके चारों तरफ जो जगह होती है उसको भरने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं और फिर कभी भी आप इसको हटा के फिर से रख सकते हैं, तो आराम से ये सेट हो जाती है। ये बहुत ही जल्दी मिट्टी में अपनी नीचे तक फिक्स हो जाएगी, जड़ें बना लेगी। तो इस तरह से पूरे को मैं कवर कर दूंगी इसको। ये बहुत ही सुंदर ग्रीन ग्रीन एकदम वेलवेट जैसा लगने लगेगा। अभी बारिश तो ज़्यादा हो ही रही है तो ये पूरी तरह से सेट हो जाएगी। तो देखिए पूरे में मैंने इस तरह से लगा दी हैं और अब हम इस पर स्प्रे कर देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। अभी शाम का टाइम है तो ये रात रात में अच्छे से थोड़ा सेट हो जाएगी। एक गमला और है मेरे पास, ये लंबा सा नाव वाला, इसमें भी मैं ये लगा देती हूँ, कुछ एक्स्ट्रा है। तो इसके लिए हम सेपरेट अलग से गमला भी ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ऊंचा मत लीजिए। इस तरह से जो बोनसाई के पोट आते हैं वही वाला लीजिए, उसमें आप ये पूरे में भी लगा के रख सकते हैं। अभी देखिए अगला दिन है और कितनी सुंदर दिख रही है ये। तो इस तरह से हम इसको सेट कर सकते हैं अपने किसी भी गमले में और ये काफ़ी सुंदर लगती है। बस हमें इस पर पानी का छिड़काव करते रहना रेगुलर।
नमी हमें अच्छे से इसमें बना के रखनी होगी तो ये काफ़ी सुंदर लगेगा। अभी तो बारिश अच्छी हो रही है तो ये अपने आप ही चलती जाएगी। बहुत सुंदर लग रही है। इस तरह से आप मॉस लगा सकते हैं। आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. Bye.